दोस्तों, यह कहानी उस लड़की की है जो UPIC की तैयारी करने के लिए शहराई होती है। घर की आर्थिक स्थिती सही नहीं होने के कारण उसे एक होटल में भी काम करना पड़ता है। और आज इंटरव्यू भी था तो उसके पास इतना पैसा नहीं था कि वह इंटरव्यू दे पाती तो इस दिन होटल में रियल टैलेंट को पहचानने के लिए होटल में कमपटीशन आयोजित करवाते हैं जिला अधिकारी के द्वारा और जो भी इस कमपटीशन को जीतेगा उसे एक लाक रुपे और स्टेट लेवल कमपटीशन खेलने का मौका मिलेगा। ये सुनकर के अपने काम पर ध्यान देती है और केवल एक मिनट के अंदर में वह बहुत ही सुन्दर तरीके से फ्रूट कटिंग किया और साथ ही फर्स्ट प्राइस को भी जीत लिया। ऐसे टिलेंटेड लड़की के लिए एक लाक बनती है।